Hello friends, welcome back to my channel in Dixit family vlogs. तो लेके आ गई हूँ मैं अपना नया व्लॉग। आज का व्लॉग बुद्धेश्वर मंदिर का है। तो ये है बुद्धेश्वर मंदिर का द्वार। तो चलिए हमारे साथ प्रवेश करते हैं। मैं और मिष्ठी दोनों ही लोग बुद्धेश्वर बाबा के दर्शन करने गए थे। तो आइए आपको भी कराते हैं उनके दर्शन। तो देखिए यहाँ पर रोड के दोनों साइड में लाइन से प्रसाद लगा हुआ है। प्रसाद की कई दुकानें हैं, आपको जहाँ समझ में आए आप वहाँ से प्रसाद ले सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको 21, इक्यावन, एक सौ एक कितने रुपए की प्रसाद की डलिया लेनी है। देखिए यहाँ पे नारियल है प्रसाद में, फूल है, गुलाब के फूल, बेलपत्र, माला, दिया, आपको वो प्रसाद की डलिया में हर चीज़ देंगे। तो मैंने और मिष्ठी ने, हम दोनों ने अपने अपने लिए प्रसाद की डलिया तैयार करवाई। जैसा आप देख रहे हैं वो फूल वाले भैया प्रसाद की डलिया तैयार कर रहे हैं। उसमें चुन्नी भी रखी है, एक नारियल रखा है, प्रसाद रखा है, धूप बत्ती रखी है, वहाँ ये सब प्रसाद में दिया जाता है। तो फाइनली मेरी और मिष्ठी की प्रसाद की डलिया तैयार हो गई है। आइए अब प्रसाद लेके चलते हैं मंदिर की ओर। देखिए मिष्ठी ने अपनी भी कैरी कर ली डलिया और मेरी भी। ये देखिए मिष्ठी मंदिर की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए। हम लोग मंदिर दोपहर के टाइम पे गए थे, इसलिए थोड़ा कम भीड़ थी, वरना इस मंदिर की मान्यता इतनी है कि यहाँ पर पैर रखने कर की जगह नहीं मिलती है, बहुत भीड़ होती है, खासकर सावन के सोमवार और बुधवार को। इस मंदिर का नाम बुद्धेश्वर इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर बुध के दिन बहुत ही धूमधाम से पूजा पाठ श्रृंगार किया जाता है महादेव का। ये देखिए कितना विशाल बरगद का पेड़ है। अब हम लोग मंदिर के अंदर आ चुके हैं। चलिए आपको अंदर का नज़ारा दिखाते हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मंदिर आने के बाद मन को एक सुकून और शांति सी महसूस होती है। क्या आप लोगों को भी यही फील होता है? प्लीज़ कमेंट में बताइएगा और मेरे साथ अपनी फीलिंग्स शेयर करिएगा। ये देखिए यहाँ पर पंडित जी से त्रिशूल का टीका लगवा रही हूँ, जो कि चंदन और रोली से लगाया जाता है। माना जाता है ये टीका लगाने से भगवान शिव भक्ति की भक्ति में हम लोग रम जाते हैं। टीका लगाने के बाद आपकी मर्ज़ी हो तो पंडित जी को दक्षिणा दे दें, अन्यथा वो कुछ नहीं कहते हैं। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको देना है कि नहीं। मंदिर में जगह जगह ये पंडित बैठे रहते हैं टीका लगाने के लिए। मेरे टीका लगाने के बाद मिष्टी ने अपने माथे पे ये टीका लगवाया। देखिए, उसको भी पहले चंदन से लेप लगता है, फिर त्रिशूल का टीका बनता है उस पर। ये टीका लगने के बाद मिष्टी का फेस बहुत क्यूट लग रहा है। तो फाइनली हम दोनों लोगों ने टीका लगवा लिया है। अब चलते हैं मंदिर में, मेन मंदिर में, जहाँ पर भगवान भोले बाबा और बुद्धेश्वर भगवान हैं उनके दर्शन करने के लिए। तो देखिए, यहाँ पे मिष्टी आ रही हैं, मैं वीडियो उनका बना रही हूँ। ये देखिए, मंदिर का घंटा बजाया हम लोगों ने। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मंदिर में दोपहर के टाइम ज़्यादा भीड़ नहीं है तो हम लोग आसानी से अंदर चले गए हैं। नहीं तो यहाँ बहुत लंबी लाइन लगी होती है कि अंदर जाने में बहुत टाइम लगता है। तो आइए, हम लोग नंदी महाराज के पास आ गए हैं। पहले इनकी पूजा करते हैं, फिर अंदर चलते हैं, शिव भगवान भोलेनाथ की पूजा करते हैं। यहाँ पर मेरा और मिष्टी का वीडियो कौन बना रहा है, प्लीज़ गेस करके कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि मैं और मिष्टी तो आपको सामने दिख रहे हैं, तो कैमरा किसने पकड़ा है और हम दोनों का वीडियो आखिर बना कौन रहा है। चलिए अब आपको कराते हैं शंभू बाबा के दर्शन। देखिए अंदर मंदिर में थोड़ी सी भीड़ है, लेकिन दर्शन बहुत अच्छे से हुए। हम लोगों ने पूजा भी बहुत अच्छे से की। जो भी प्रसाद हम लेके गए थे वो हम भगवान शिव पर और नाग देवता पर अच्छे से चढ़ा सके। इतनी भीड़ नहीं थी कि ये पूजा ना कर सकते। अगर आप लोग भी बुद्धेश्वर के आसपास रहते हैं और आपने अभी तक इस मंदिर के दर्शन नहीं किए हैं तो ये मौका मत गवाइए। अभी सावन का पर्व महीना चल रहा है और सावन का आखिरी सोमवार भी रह गया है, तो प्लीज़ जाइए और बुद्धेश्वर बाबा के दर्शन प्राप्त करिए। बुद्धेश्वर बाबा की बहुत ही महिमा है। लोगों का मानना है कोई भी सच्चे दिल से अपनी कोई मनोकामना लेके जाता है तो बुद्धेश्वर बाबा उसे ज़रूर पूरी करते हैं।
और हाँ, यही नहीं कि आप केवल सावन के सोमवार में ही जाए। मैंने आपको पहले बताया ना कि यहाँ पर बुध वाले दिन बहुत ही अच्छे से पूजा श्रृंगार महादेव का होता है। पूरे उत्तर प्रदेश में एक यही एक मंदिर है जहाँ पर बुधवार के दिन शिव महादेव की पूजा, श्रृंगार, अर्चना बहुत ही धूमधाम से किए जाते हैं। तो फाइनली हम लोगों ने बुद्धेश्वर बाबा के दर्शन कर लिए, अच्छे से पूजा कर ली। तो आइए आपको लेके चलते हैं मंदिर के बाकी भगवान के दर्शन कराने के लिए। यहाँ पे मैं और मिष्टी थोड़ी देर के लिए बैठ गए। बोला जाता है कि मंदिर जाने के बाद थोड़ी देर मंदिर में आसन ज़रूर ग्रहण करना चाहिए। अब आपको दिखाते हैं मंदिर में और कौन-कौन से भगवान विराजमान हैं। यहाँ पर हनुमान जी, साईं बाबा, दुर्गे माता की मूर्ति और भी अन्य भगवान हैं। तो चलिए आपको उनके भी दर्शन कराते हैं। ये देखिए माता जी की मूर्ति। तो ये रहा बुद्धेश्वर मंदिर का दूसरा द्वार, जिसके बाहर बहुत बड़ा सावन का मेला लगा हुआ है। अगला व्लॉग मेले का व्लॉग होने वाला है। तो जिसने भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ Subscribe My Channel ऐसे ही इंटरेस्टिंग व्लॉग देखने।